नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आप लोगों के समक्ष में हिंदी का पूरा का पूरा मॉडल पेपर लेकर आ चुका हूं पिछले साल का। तो इस मॉडल पेपर में कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। इस बार कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है, वो मैं आप लोगों को इस मॉडल पेपर में बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा। ये जो वीडियो है वो बीए के first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, खासकर BA 1st year वालों के लिए, ठीक है। क्योंकि आप सभी को मालूम first year, second year, third year, इस तीनों ईयर में इस बार आप सभी को मालूम है कि लिखित परीक्षा होने वाली है। ये वीडियो लिखित परीक्षा जिन यूनिवर्सिटी में होने वाली उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, जहां पर ऑब्जेक्टिव होंगी उनके लिए नहीं है। अगर देखना चाहे तो देख सकते हैं। तो साफ साफ क्लियर हो गया। अब हम बढ़ेंगे वीडियो में आगे और आप लोगों को जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम आपको बताएंगे। अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय। जिन भी छात्रों का आने वाला एग्जाम है वो ध्यान से वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे। गारंटी का गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ इस वीडियो से आप लोगों के मैं 10 से 15 नंबर क्लियर जरूर करा दूंगा। कम से कम ऐसे क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा जो आपके एग्जाम में आने के पूरे चांसेस होंगे। तो चलिए बढ़ते हैं। आप सभी को मालूम कि लिखित परीक्षा होने 100 नंबर का पेपर होने वाला है। अ, कुछ, अ, मालूम ये हो रहा है कि आप लोगों को कुछ नंबर है, आप लोगों को 25 या 30 नंबर, अ, स्कूल की तरफ से मिलेंगे, बाकी का 70 या 75 नंबर का आप लोगों को क्वेश्चन पेपर होने वाला है, जिसमें 3 घंटे का आप लोगों को समय मिलेगा, ठीक है। खंड आ बा सा इन तीन पार्टों में डिवाइड होगी। खंड आ में आप लोगों को अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे और खंड बा में आप लोगों को लघुत्तरीय क्वेश्चन पूछे जाएंगे और खंड सा में विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो तीनों लोग आंसर आप लोगों को देना है। यहाँ पर हम पहले पढ़ लेते हैं मेन पॉइंट, जो कि सबसे पहले आप लोगों को यह ध्यान देना है कि उसमें पहले पेज में क्या कह रहा है, कितने क्वेश्चन है, उसमें से कितने का आंसर देना है और कितने शब्दों में देना है, ये पढ़ लीजिएगा। तो अधि लघु उत्तरीय क्वेश्चन में आप लोगों को कम से कम 50 शब्दों में उसका आंसर देना क्वेश्चन का, और खंड बा में जो लघु उत्तरीय क्वेश्चन है, ठीक है, उनका आंसर आप लोगों को 250 शब्दों में देना है और पच-, 5 प्रश्न आप लोगों को हल करना है। हालांकि उसमें बताया जाएगा कि 7 हैं, इनमें से आप लोग किन्हीं 5 का आंसर दीजिए। तो 7 क्वेश्चन रहेंगे और बता दिया जाएगा 5 का आंसर देना। इस तरह आप लोग ध्यान दें। और विस्तृत उत्तर यानी दीर्घ उत्तरीय में आप लोगों को 300 शब्दों में इसका आंसर देना होगा। हालांकि अब हम मेन पॉइंट पे आ जाते हैं। खंड आ पे पहले हमको बताएंगे कि कौन-कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उसके बाद आप लोगों को हम ये भी बताएंगे कि कौन आपके एग्जाम में आने वाले ज़्यादा है, मतलब कि चांसेस ज़्यादा है आने वाले क्वेश्चन के, ठीक है। तो चलिए खंड आ में अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन पढ़ते हैं। इसमें पहला नंबर क्वेश्चन मिल जाएगा, यहाँ पर आप लोग उत्तर बताए गए, उत्तर दीजिए। हालांकि पहला क्वेश्चन यहाँ से शुरुआत होता है कि अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की भाषा की दो विशेषताएं लिखिए। आपने सुना होगा हरिऔध इनकी उपाधि है, ठीक है, अयोध्या सिंह उपाध्याय की। तो इनकी जो भाषा है उसकी मुख्य विशेषता, मेन विशेषता क्या है, किस वजह से इनकी भाषा प्रसिद्ध है, विशेष क्या है उसमें, तो इनकी वो दो विशेषताओं का नाम लिखना है। ये भी मोस्ट नहीं कहेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जरूर कहेंगे, पढ़ के जाइएगा, आने के चांस रहेंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। ये शायद पूरे यूट्यूब पर किसी को मैं 90% तो कह ही सकता हूँ कि कोई आप लोगों को इस तरह मॉडल पेपर नहीं प्रोवाइड करेगा जिस तरह मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ उस समय, ठीक है। ये ध्यान में रखिएगा किस तरह मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, कितना मेहनत कर रहा हूँ, ये मैं सिर्फ जानता हूँ। आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिएगा, काफ़ी आप लोगों को मदद मिलेगी, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि हे भारत, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, हे भरत भद्र अब कहो, ठीक है, अभिपिस्त अपना या पंक्ति किस, ठीक है, किसने किससे कही। ये एक पंक्ति है जो कि हिंदी में आप लोगों को मिलने वाली है, ठीक है, हिंदी में जब आप लोग पेपर पढ़ेंगे फर्स्ट पेपर, तो उसमें आप लोगों की पंक्ति मिलेगी। इसका आंसर आप लोगों को गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, मिल जाएगा, तब उसका आंसर आप लोग जरूर पढ़ लीजिएगा। हालांकि कोई जरूरी नहीं कि यही पंक्ति आए, हो सकता है कि इस बार दूसरी पंक्ति आ जाए क्योंकि पिछले साल आया था, लेकिन कुछ क्वेश्चन हैं जो पिछले साल से ही इस बार उठा के लाए गए हैं, तो वो आप लोगों को ध्यान देने की ज़रूरत है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि जयशंकर प्रसाद की तीन क-, ठीक है, काव्य कृतियों का नाम लिखिए। तो जयशंकर प्रसाद जी जो हैं, ठीक है, उनकी जो काव्य कृतियां हैं उनके आप लोगों को नाम लिखना है कम से कम तीन। तो ये आंसर आप मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आपको रट के जाना। जयशंकर प्रसाद जी से संबंधित पूरा जीवन परिचय सर्च कर लीजिएगा, इनसे संबंधित जितने भी क्वेश्चन आपको दिखे सारे पढ़ लीजिएगा। कम से कम दस नंबर का जयशंकर प्रसाद से जुड़े क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ये मोस्ट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है कि पेशाला के प्रतिध्वनि में, ए, पेशाला क्या है, तो ये हम रोंग कर देंगे, ये इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, तो हो सकता है कि एग्जाम में ना आए, इसलिए इसे हम क्रॉस कर देंगे। अगला क्वेश्चन है कि बीन भी हूँ मैं तुम्हारी रागनी भी हूँ, यह कविता का आशय स्पष्ट कीजिए। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा, मोस्ट नहीं कहेंगे लेकिन इंपॉर्टेंट कहेंगे। ये गूगल पे आप जैसे डालेंगे अपने क्वेश्चन बैंक में देखेंगे, इसका आंसर मिल जाएगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का, ठीक है, निराला की तीन काव्य रचनाओं का नामोल्लेख कीजिए। तो जो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं उनकी जो तीन काव्य रचनाएं हैं, ध्यान दीजिएगा, उनकी तीन काव्य रचनाओं का आप लोगों को नाम लिखना है पॉइंट वाइज करके। वन ये हो गई इनकी, इसमें ये बताया गया है, दो नंबर इसमें ये इनकी कृति है, ठीक है, काव्य कृति है, इसमें ये है, और जो तीसरी है उसके बाद इसी तरह आप लोगों को तीनों लिख देने। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने के चांसेस हैं इसके। ओके, अगला प्रश्न है कि प्रतिशोध रामधारी सिंह दिनकर का, ठीक है, ठीक है, निहितार्थ लिखिए। तो जो श्री रामधारी सिंह दिनकर हैं, जो कि एक लेखक हैं, कवि हैं, ठीक है, इनके जो प्रतिशोध, ठीक है, का आप लोगों को निहितार्थ लिखना है। तो ये इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके चांसेस ज़्यादा नहीं इस बार आने के, लेकिन अगर आप लोग गूगल पे डालेंगे तो उतने उतने क्वेश्चन है, बस दो मिनट के अंदर आप लोगों को जानकारी मिल जाएगी। मोस्ट नहीं है, लेकिन आप लोग पढ़ना चाहे पढ़ सकते हैं, लेकिन हम क्रॉस कर देंगे इसको। अगला है कि हम नदी के द्वीप हैं, कवि का आशय स्पष्ट कीजिए। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं, इसे हम क्रॉस कर देंगे, इसके आने के चांस नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि हिंदी साहित्य के इतिहास विषयक तीन ग्रंथों के नाम लिखिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आएगा हिंदी साहित्य के इतिहास के बारे में, वो चाहे लघु उत्तरीय में आए चाहे विस्तृत उत्तरीय में आए, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा ही पूछा जाएगा, याद रखिएगा, हिंदी साहित्य के इतिहास के बारे में, ठीक है। और क्वेश्चन बन रहा है कि इसके विषय के तीन ग्रंथों के नाम लिखिए, ठीक है, गूगल पे मार लीजिएगा, मिल जाएगा।
अगला प्रश्न है कि प्रयोगवाद का आशय स्पष्ट कीजिए। तो प्रयोगवाद आप सभी को मालूम है कि प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, छायावाद, बहुत सारे काल हैं, बहुत सारे युग हैं, ठीक है। तो उसमें से आप लोगों को प्रयोगवाद, ठीक है, युग क्या है लिखना है आप लोगों को, क्या है इसकी परिभाषा, जो भी है आप लोग इसके बारे में अगर जानकारी है तो वो आप लोगों को लिख दीजिएगा। आप लोग गूगल पे मारिएगा प्रयोग याद, ठीक है, प्रयोगवाद, आंसर आ जाएगा, सारी चीज़ें लिख दीजिए, कब से कब प्रारंभ हुआ, क्या है क्या, सारी जानकारी मिल जाएंगी, ठीक है। पूरे के पूरे आप लोगों को जितने भी नंबर आप लोगों को तीन से हो आपके एग्जाम में हो सकता है कि अति लघुत्तरीय क्वेश्चन दो नंबर का हो या फिर तीन नंबर का हो, वो आपकी यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो आप लोग ये पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पर समाप्त होते हैं जो कि टॉप लेवल के अति लघुत्तरीय क्वेश्चन थे जो कि पिछले सालों में पूछे गए हैं, तो वो मैंने आप लोगों को क्लियर कर दिए। अब हम खड़ेंगे बढ़ेंगे खंड बा की ओर जो कि लघु उत्तरीय बेस के क्वेश्चन है। चलिए बढ़ते हैं, इसमें देखते हैं कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको हम बताएंगे। जो सिलेक्ट करेंगे उसके चांसेस ज़्यादा होंगे आपके एग्जाम में आने के, वो पढ़ लीजिएगा। मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं कहूँगा, लेकिन एट्टी परसेंट तो मैं कह दूंगा कि जो मैं सिलेक्ट कराऊंगा वो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्रिय प्रवास पर एक, ठीक है, समालोचनात्मक टिप्पणी लिखिए। अगला प्रश्न है कि चित्रकूट में राज्यसभा कविता का सार अपने शब्दों में लिखिए। तो इसमें से मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट है और कौन सा नहीं। इन दो क्वेश्चनों में आप लोगों को क्या करना है, ठीक है, याद रखिएगा। ये लोग गूगल पे आप लोग मान लीजिएगा, एक नज़र घुमा लीजिएगा, ये कोई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं, ये इंपॉर्टेंट लेवल के हैं तो पढ़ लीजिएगा बस, इतना नहीं ज़्यादा जरूरी नहीं कि इस बार आ ही जाए, लेकिन पढ़ लीजिएगा एक बार, ठीक है, गूगल पे मार के। अगला क्वेश्चन है कि अगले देखो कुछ लघु उत्तरीय में कुछ क्वेश्चन आप लोगों को जिनके आंसर लिखने होते हैं, कुछ क्वेश्चन आते हैं जिसके आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी होती है, कुछ पंक्ति होती है या फिर पैराग्राफ होता है, ठीक है, ठीक है, तो वो आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या लिखनी होती है। तो इसमें बताया गया है, दो पंक्तियाँ गई हैं, पहला है कि सांस चलती है किसकी, और ये है लास्ट तक, अरे तुम सब क्या मृत हो। और दूसरा इसमें पद्यांश है कि द्रुत झरो जगत के जीर्ण पत्र, और नेक्स्ट इसी में आप लोगों को लास्ट में मिल जाएगा कि झर झर अनंत में हो विलीन। तो आप लोगों को जिसके बारे में अधिक जानकारी, हाँ, कि इस पंक्ति या इस पद्यांश या इस पंक्ति के लेखक कौन है, ये पाठ किस लेसन से लिया गया है, ठीक है, यानी कि पाठ कहाँ से उद्धृत है, इसके लेखक कौन है, इसमें क्या बताया गया ये लिखना है। और प्रसंग में आप लोगों को बताया गया है कि प्रसंग में इसका जो मेन, ठीक है, इसका निचोड़ क्या है वो आप लोगों को लिखना है। तो संदर्भ सहित में आप लोगों को लिख देना है कि फिलहाल मैं स्पेशल वीडियो बनाने वाला हूँ, जल्द आ सकती है आपके, आपके समक्ष, और इस वीडियो पे मैं इसी चैनल पे अपलोड करने वाला हूँ कि उसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट कौन से पद्यांश गद्यांश है जो आपके एग्जाम में आने के चांस है। फिलहाल इनका गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, ये इस बार मुश्किल है आना, कोई और गद्यांश पद्यांश जो आप लोग सीरीज खरीदे हों उसमें से पढ़ लीजिएगा, वो आ सकते हैं। लेकिन ये ध्यान रखिएगा कि आप लोग उनके जो लेखक हैं और कहाँ से लिया गया है ये पढ़ लीजिएगा, ठीक है। संदर्भ सहित व्याख्या आप सभी को मालूम कैसे करनी है और प्रसंग भी मालूम है, व्याख्या भी, ठीक है। व्याख्या इसी की करनी होती है। संदर्भ में आप लोगों को लिख देना प्रस्तुत गद्यांश या पद्यांश हमारे इस लेसन से लिया गया है या फिर इस लेसन से उद्धृत है, जिसके लेखक या फिर जिसके रचयिता श्री जो भी कवि हैं उनके नाम लिख देना है और प्रसंग में लिख देना है कि इसमें क्या हुआ है, यानी कि इसमें किसके बारे में किसका मार्मिक वर्ण, जैसे कि उद्धव वाला आप लोगों ने पढ़ा होगा कि इसमें वाधव और गोपियों के बीच का जो है वो क्या किया गया, मार्मिक वर्णन किया गया है, उनके वियोग का, उनके प्रेम का वर्णन किया गया है। तो इस तरह आप लोग उसका क्या निचोड़ है वो प्रसंग में लिखना होगा और व्याख्या में आप लोगों को किसी को जो पद्यांश मिलेगा इसी के बारे में व्याख्या कर देनी है, वास्तव में हिंदी में अनुवाद कर देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि महादेवी वर्मा की कविता में दुख का विचार कीजिए। महादेवी से संबंधित आपके एग्जाम में कम से कम पाँच से छः नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो महादेवी संबंधित जो है वो क्वेश्चन आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हम कहेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट, ना कि इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट कहेंगे इसको हम, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की पठित कविताओं का सार अपने शब्दों में लिखिए। तो सूर्यकांत त्रिपाठी द्वारा जो पठित यानी कि जो भी उनकी कविताएं हैं उसमें क्या उनका मेन उद्देश्य है, क्या कह रही हैं उनकी कविताएं, उसका सार लिखना है, वो भी अपने शब्दों में। आप उनके जो कविताएं हैं वो अपनी भाषा में क्या समझते हैं, क्या जानते हैं, वो लिखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपके एग्जाम में आने के चांसेस है ये दोनों क्वेश्चन के, ठीक है, ओके। अगला क्वेश्चन है, यानी कि अगला जो इसमें है वो आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या करनी है। पद्यांश है, इसमें पद्यांश में लिखा है कि संदर्भ सहित व्याख्या करना है। द्वीप है हम, और लास्ट में आप लोगों को मिल जाएगा और वह भूखंड, ठीक है, भूखंड, ठीक है। इसी में अगला पद्यांश भी है कि भू खली भू पर जब आ, से तुम नारी, ठीक है। अगला इसी में आप लोगों को मिल जाएगा कि लुब्ध भिक्षुक से मेरे गान। तो ये जो दोनों पद्यांश या गद्यांश दिए गए हैं, इसमें से जिसके बारे में आप लोगों को पता है लेखक और लेसन का नाम, वो आप लोग एक लिख दीजिएगा, ठीक है, उसका संदर्भ से व्याख्या कर दीजिएगा, ठीक है। इसी में अगला क्वेश्चन है, लघुत्तरीय ही अभी चल रहा है, ठीक है। हिंदी साहित्य के इतिहास में काल विभाजन पर विचार कीजिए। ये मो ये हंड्रेड परसेंट आएगा। आप लोगों को मैं जहाँ कहूँ जो लिख दूँ कि हिंदी साहित्य के इतिहास में काल विभाजन पर हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये एक बार नहीं, ये अगर अगर आप लोगों को पचास साल से पेपर हो रहे हैं तो ये छियालीस से सैंतालीस बार ये क्वेश्चन पूछा गया, पचास में से छियालीस से सैंतालीस बार, तो ये जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है, ओके। मोस्ट इंपॉर्टेंट कहेंगे इसको। नई कविता से संबंधित हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ये पढ़ लीजिएगा। नई कविता के किसी एक कवि के अवदान पर विचार कीजिए, हालांकि इसके एक कवि तो पढ़ लीजिएगा नई कविता के, और इनके और मैं आपको बता दूं कि क्या पढ़ना है आप लोगों को इसमें। इसमें पढ़ना है कि नई कविता का जो है प्रारंभ कब से हुआ, ठीक है, उसके मुख्य कवि कौन है, इसके बारे में थोड़ा लिख दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो मैंने बता दिए हैं लघु उत्तरीय क्वेश्चन, उसमें से 80 परसेंट आपके एग्जाम में से आने के चांस है। जो जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं, जो इंपॉर्टेंट नहीं थे उसको मैंने आप लोगों को नहीं बताया, पढ़ के जाएगा, जो बताया उसमें से आने के चांस है, ठीक है। अब हम बढ़ेंगे खंडसा की ओर। खंडसा में कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि लघु उत्तरीय नहीं विस्तृत उत्तरीय बेस के हैं, यानी कि दीर्घ उत्तरीय बेस के। तो पहला क्वेश्चन है कि हिंदी कविता के विकास में जयशंकर प्रसाद के अवदान पर विचार कीजिए, यानी कि हिंदी कविता के विकास में या हिंदी कविता के साहित्य में या विकास में या उस आप लोग कह सकते हैं क्षेत्र में श्री जयशंकर प्रसाद जी का क्या योगदान रहा है, क्या अवदान रहा, उस पर आप लोग को विचार करना है। तो ये आप लोग को विस्तृत उत्तर में लिखना, कम से कम ढाई सौ से तीन सौ शब्द में आप लोगों को लिखना है, कम से कम तीन से चार पेजों में। तो आप लोग पढ़ लीजिएगा। जयशंकर प्रसाद जी से संबंधित आपको मैंने बता ही दिया, ये एग्जाम हाँ हाँ मैंने आपको पहले बता दिया कि आठ से दस नंबर का आएगा जयशंकर प्रसाद जी से संबंधित। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसको हम कहेंगे, हंड्रेड परसेंट पढ़ के जाइएगा, ठीक है। अगला है कि गजानन माधव मुक्तिबोध की कविता पर एक, ठीक है, समालोचनात्मक निबंध के लिखिए। ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट नहीं कहेंगे, पढ़ना तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज इसे क्रॉस कर सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला अपने समय से आगे के कवि हैं, समझाइए। तो इसके बारे में मैंने आपको बता दिया, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला से संबंधित आपके एग्जाम में आएगा। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पढ़ लीजिएगा सूर्यकांत त्रिपाठी के निराला का पूरा का पूरा हिस्ट्री, ठीक है। क्योंकि आप टाइम ज़्यादा है नहीं तो पढ़ना ही पढ़ना है, कम से कम दो से तीन बार आप लोग क्वेश्चन को इसका आंसर जरूर पढ़ा करिए, ठीक है। अगला है कि अज्ञेय की कविता के विशेषता पर सोदाहरण विचार कीजिए, यानी कि जो अज्ञेय जी जो हैं उनकी कविता पर, ठीक है, दो यानी कि उदाहरण सहित, ठीक है, दोहा का उदाहरण सहित आप लोगों को विचार करना है, यानी कि लिखना है। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अज्ञेय जी से संबंधित भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, फर्स्ट, ठीक है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि हिंदी साहित्य के इतिहास के आधुनिक काल की कविता का मूल्यांकन कीजिए। तो हिंदी साहित्य का जो इतिहास है उसमें आधुनिक काल की कौन सी कविताएं हैं उनको आप लोगों को लिखना है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये जो है मैंने आपको बताया दीर्घ उत्तरीय यानी विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन जितने भी मैंने बताए इसमें से सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सिर्फ और एक को छोड़कर मैंने आप लोगों को विस्तृत उत्तरीय में एक और दो तीन चार क्वेश्चन बताए हैं। चार क्वेश्चन में मैं आप लोगों को एग्जाम में चार जो क्वेश्चन पूछे गए इसमें से आप लोगों को मालूम शायद तीस उस नंबर का आप लोगों के एग्जाम में आएगा। इसमें से आप लोगों को चार बताएं, इसमें से एक हंड्रेड परसेंट फंसेगा। आप लोग परीक्षा देकर आइएगा तो बताइएगा, एक क्वेश्चन आप लोगों को फंसेगा पक्का है। फंसना तो इसमें दो तीन फंस सकते हैं चार में से, लेकिन मैं एक की तो पूरी गारंटी ले सकता हूँ, हालांकि दो भी फंस सकते हैं। तो सारे के सारे पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और मैं आप लोगों को ये भी बता दूँ जितने भी मैंने क्वेश्चन बताए हैं सारे का आंसर आप लोग ढूंढ के पढ़ लीजिएगा, ठीक है। मैं आप लोगों के समक्ष पर डे पूरा का पूरा मॉडल पेपर लाने का प्रयास करता हूँ। और भी अगर कौन से सब्जेक्ट का मॉडल पे ही पेपर चाहिए तो कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताइएगा। और ये भी आप लोग को ध्यान रखना है कि जो विस्तृत उत्तरीय क्वेश्चन है वो आप लोग अपनी यूनिवर्सिटी में देख लीजिएगा कि कितने मार्क वहाँ पर लिखा होगा कि विस्तृत उत्तर इतने नंबर के हैं, लघु उत्तर इतने और दीर्घ उत्तर इतने और अति लघु उत्तर इतने, ठीक है। तो I hope आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, कोई क्वेश्चन कोई सुझाव तो कमेंट करके पूछिए। डिस्क्रिप्शन में Telegram और व्हाट्सअप का ज्वाइन है, उससे ज्वाइन हो सकते हैं, WhatsApp Group का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।